हेलो एवरीवन, मेरा नाम प्रेम गिरी है और आप सबका बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल पे स्टडी 24x7 पे। तो आज की जो हमारी क्लास होने वाली है वो राष्ट्रपति से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न है, जो कि जितने भी क्वेश्चन है राष्ट्रपति से संबंधित उसको हम इसमें कवर करेंगे। राष्ट्रपति के बारे में अगर आप लोगों को डिटेल में जानना है तो आप लोग मेरी वीडियो देख सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और मेरे यूट्यूब चैनल पे भी वीडियो पड़ी है राष्ट्रपति से संबंधित वाली, तो उसको आप लोग देख सकते हैं। तो बिना देर किए चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन और देखते हैं क्वेश्चन पहला। तो पहला क्वेश्चन है, who is the first citizen of the country, देश का प्रथम नागरिक कौन है? ऑप्शन है <clears throat> राष्ट्रपति, ऑप्शन बी है प्रधानमंत्री, ऑप्शन सी है वाइस PRESIDENT, ऑप्शन डी है गवर्नर। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि राष्ट्रपति जो होता है वो देश का प्रथम नागरिक होता है, सर्वोच्च नागरिक होता है राष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, in whom is the executive power of the union vested, संघ की कार्यकारी शक्ति किसके पास होती है, किसमें निहित होती है कार्यपालिका शक्ति, कार्यकारी शक्ति। ऑप्शन देख लेते हैं, वाइस PRESIDENT, बी ऑप्शन है PRESIDENT, सी ऑप्शन है स्पीकर ऑफ लोकसभा यानी लोकसभा का अध्यक्ष, और डी ऑप्शन है प्राइम मिनिस्टर यानी प्रधानमंत्री। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि PRESIDENT जो होता है, PRESIDENT के अंदर संघ के कार्यपालिका शक्ति निहित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, there will be a president of India in which article is it mentioned, Bharat का एक राष्ट्रपति होगा किस अनुच्छेद में इसका उल्लेख किया गया है? तो इसका जो ऑप्शन दिया है वो आर्टिकल 54, आर्टिकल 56, आर्टिकल 52 और आर्टिकल 58। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आर्टिकल 52। आर्टिकल 52 में बताया गया है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। आर्टिकल 54 में बताया गया है कि राष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होता है। आर्टिकल 56 में बताया गया है कि राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है, उससे संबंधित जानकारी दी गई है। आर्टिकल 58 में बताया गया है कि राष्ट्रपति की योग्यताएं क्या-क्या होनी चाहिए एक राष्ट्रपति बनने के लिए, उसके बारे में आर्टिकल 58 में बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, what is the minimum age to become the president of India, Bharat का राष्ट्रपति बनने की न्यूनतम आयु क्या निर्धारित की गई है? तो ऑप्शन है 35 वर्ष, 25 वर्ष, 30 वर्ष और नॉट श्योर यानी कि निश्चित नहीं है। तो इसको जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि 35 वर्ष राष्ट्रपति बनने की न्यूनतम आयु निर्धारित की गई है। 25 वर्ष प्रधानमंत्री बनने की यानी लोकसभा का सदस्य बनने के लिए 25 वर्ष की न्यूनतम आयु निर्धारित की गई है। 30 वर्ष जो है वो किया गया है विधान परिषद यानी लेजिस्लेटिव काउंसिल का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु 30 वर्ष निर्धारित किया गया है। तो इसका जो राइट आंसर होगा PRESIDENT के लिए वो 35 वर्ष है, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, which article deal with the qualification of the president, कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति की योग्यता से संबंधित है? अनुच्छेद अंठावन यानी 58, आर्टिकल 56, आर्टिकल 60, आर्टिकल 61। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा योग्यता से संबंधित यानी कि आर्टिकल 58। आर्टिकल 56 में कार्यकाल के बारे में बताया गया है। आर्टिकल 60 में शपथ प्रक्रिया बताई गई है। आर्टिकल 61 में इम्पीचमेंट प्रोसेस बताया गया है राष्ट्रपति के, यानी कि महाभियोग प्रक्रिया के बारे में वर्णन किया गया है आर्टिकल 61 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। In which part of the constitution the president is mentioned. संविधान के किस भाग में राष्ट्रपति का उल्लेख किया गया है, यानी कि ऑप्शन इसका जो दिया गया है वो है part five, part ten, part fifteen, part twenty. तो आर्टिकल सॉरी पार्ट फाइव में मेंशन किया गया है राष्ट्रपति संबंधित, राष्ट्रपति का उल्लेख किया गया है पार्ट फाइव में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। The president can give his resignation to, राष्ट्रपति अपना इस्तीफा दे सकता है। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया यानी भारत के मुख्य न्यायाधीश को, वाइस PRESIDENT, उपराष्ट्रपति, लोकसभा स्पीकर, लोकसभा के अध्यक्ष को, यानी नॉन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। तो अपना इस्तीफा किसे देगा? तो राष्ट्रपति अपना इस्तीफा कैसे देगा? तो उपराष्ट्रपति को देना है, यानी कि वाइस PRESIDENT को इस्तीफा देता है राष्ट्रपति। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Who administrate is who administrates the oath to the president of India. Bharat के राष्ट्रपति को शपथ कौन शपथ दिलाता है? तो इसका ऑप्शन दिया है vice president, governor, chief justice of India यानी कि भारत का मुख्य न्यायाधीश, और स्पीकर ऑफ लोकसभा यानी कि लोकसभा का अध्यक्ष। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया यानी कि भारत के मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति को शपथ दिलाते हैं। वाइस PRESIDENT को शपथ दिलाता है PRESIDENT, और गवर्नर को शपथ दिलाता है chief justice of high court, sorry chief justice of high court जो होते हैं उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश गवर्नर को शपथ दिलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। How long is the term of the president of India. Bharat के राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो ऑप्शन दिया है छः वर्ष, ऑप्शन बी है पाँच वर्ष, ऑप्शन सी है पैंसठ वर्ष और की आयु, और ऑप्शन डी है नन ऑफ these यानी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि पाँच वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। How many members are nominated by the president to the Rajya Sabha. राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत किया जाता है? तो इसका जो ऑप्शन दिया है बारह, दस, दो, पंद्रह। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा यानी कि बारह सदस्यों को मनोनीत करता है। लोकसभा में दो सदस्यों को एंग्लो इंडियन को मनोनीत करता था, लेकिन 104 अमेंडमेंट एक्ट के तहत ये प्रक्रिया को ख़त्म कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। How many times can a person be elected to the office of president. किसी व्यक्ति को राष्ट्रपति के पद के लिए कितनी बार चुना जा सकता है? तो इसका जो ऑप्शन है दो बार, पाँच बार, एक बार और कोई प्रावधान नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर डी होगा यानी कि कोई प्रावधान नहीं है। एक व्यक्ति राष्ट्रपति के पद के लिए कितनी भी बार चुना जा सकता है भारत में, इसका कोई प्रावधान नहीं किया गया है कि वो एक बार या दो बार ही चुना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। The presidential candidate loss his bail money if he can't get it. <clears throat> राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार को जमानत की राशि गंवानी पड़ती है यदि वह प्राप्त नहीं कर सकता है। वैध वोटों का वन अपॉन सिक्स भाग, वैध वोटों का वन अपॉन ट्वेल्व भाग, वैध वोटों का यानी वैलिड वोट्स का टू अपॉइंट थ्री बार नॉन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वह है वन अपन सिक्स, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो है वैध वोटों का एक अपॉन छः भाग राष्ट्रपति को प्राप्त ही करना होता है, नहीं तो उसकी जमानत राशि जो होती है वो जब्त हो जाती है। और जमानत राशि जो होती है राष्ट्रपति की वो पंद्रह हज़ार रुपये होती है, जो कि आरबीआई में जमा करना पड़ता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Which president died during their tenure, कौन राष्ट्रपति अपने कार्यकाल के दौरान मृत्यु को प्राप्त हुआ? पहला ऑप्शन है फखरुद्दीन अली अहमद, दूसरा ऑप्शन है जाकिर हुसैन, तीसरा ऑप्शन है ए और बी और दोनों यानी कि, और डी ऑप्शन है नॉन ऑफ these. तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि फखरुद्दीन अली अहमद और जाकिर हुसैन। ये दोनों लोग क्या हुए थे कि अपने कार्यकाल के दौरान ही मृत्यु हो गई थी इन लोगों की। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Who was the first acting president of India, Bharat के पहले कार्यवाहक राष्ट्रपति कौन है? तो इसका जो ऑप्शन दिया है सर्वपल्ली राधाकृष्णन, बीबी गिरी, शंकर दयाल शर्मा, राजेंद्र प्रसाद। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि वीवी गिरी जो थे वो first acting president of India, पहले कार्यवाहक राष्ट्रपति थे। सर्वपल्ली राधाकृष्णन को प्रथम पहली बार भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Name of the person who held the office of president for the shortest time, उस व्यक्ति का नाम जिसने सबसे कम समय के लिए राष्ट्रपति का पद संभाला उनका नाम क्या था? ऑप्शन देख लेते हैं, जाकिर हुसैन, सर्वपल्ली राधाकृष्णन, ज्ञानी जैल सिंह और वीवी गिरी। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा जाकिर हुसैन, यानी option number A. Next question देख लेते हैं। Name of the president who was the speaker of Lok Sabha, उस राष्ट्रपति का नाम बताएं जो लोकसभा के अध्यक्ष थे, यानी अध्यक्ष भी रह चुके हैं। ऑप्शन है Neelam Sanjiva Reddy, doctor A P J Abdul Kalam, both A and B और नॉन ऑफ these, यानी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि नीलम संजीव रेड्डी जो थे वो लोकसभा के अध्यक्ष भी रह चुके थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the first president to be awarded the Bharat Ratna award, Bharat Ratna पुरस्कार से सम्मानित होने वाले पहले राष्ट्रपति। इसका पिछले क्वेश्चन में इसका आंसर बताया, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सर्वपल्ली राधाकृष्णन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Who is the first president of India, Bharat के पहले राष्ट्रपति कौन है? तो इसका ऑप्शन है राजेंद्र प्रसाद, वीवी गिरी, सर्वपल्ली राधाकृष्णन, फखरुद्दीन अली अहमद। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Who is the first women president of India, Bharat की पहली महिला राष्ट्रपति कौन है? ऑप्शन है प्रतिभा पाटिल, दूसरा ऑप्शन है इंदिरा गांधी, तीसरा ऑप्शन है फातिमा बी और नॉन ऑफ these, यानी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा number A, answer number A, यानी कि प्रतिभा देवी सिंह पाटिल जो थी वो पहली महिला राष्ट्रपति बनी थी। इंदिरा गांधी जो थी वो पहली महिला प्रधानमंत्री बनी थी, यानी फर्स्ट वुमेन प्राइम मिनिस्टर बनी थी। और फातिमा बीवी जो है, फातिमा में भी सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला न्यायाधीश थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं अब।
Who is the supreme commander of the Indian arm forces? भारतीय सशस्त्र बलों का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? तो इसका जो राइट आंसर है वो होगा, ऑप्शन देख लेते हैं पहले, गवर्नर, प्राइम मिनिस्टर यानी प्रधानमंत्री, PRESIDENT राष्ट्रपति, पार्लियामेंट यानी संसद। तो इसका right answer option number C होगा, यानी कि राष्ट्रपति जो होता है वो हमारे तीनों सेनाओं का क्या होता है, हेड होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत को the PRESIDENT can be remove, sorry पीछे को, the PRESIDENT can be remove from his office, राष्ट्रपति को उनके पद से हटाया जा सकता है, यानी कि राष्ट्रपति को उनके पद से कौन हटा सकता है? तो राष्ट्रपति को उनके पद से हटा हटा सकता है। ऑप्शन देख लेते हैं, वाइस PRESIDENT, लोकसभा, राज्यसभा और पार्लियामेंट। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि पार्लियामेंट द्वारा हटाया जाता है इम्पीचमेंट प्रोसेस के द्वारा, यानी महाभियोग प्रक्रिया द्वारा राष्ट्रपति को उनके पद से हटाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। From where is the impeachment process of PRESIDENT adopt, यानी कि जो शपथ ग्रहण करने की, सॉरी महाभियोग प्रक्रिया है राष्ट्रपति की, वो कहाँ से अपनाई गई है? तो वो अपनाया गया, ऑप्शन देख लेते हैं, अमेरिका, ब्रिटेन, रसिया और आयरलैंड। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि अमेरिका से अपनाया गया है, ब्रिटेन से अपनाया गया है। पार्लियामेंट्री सिस्टम, एकल नागरिकता की बात जो है वो अपनाई गई है ब्रिटेन से। रसिया से अपनाया गया है फंडामेंटल ड्यूटीज़ यानी मौलिक कर्तव्य जो है उसको अपनाया गया है। आयरलैंड से डीपीएसपी को अपनाया गया है, यानी directive principle of state policy को लिया गया है आयरलैंड से। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Who can dissolve the Lok Sabha, Lok Sabha को कौन भंग कर सकता है? पार्लियामेंट यानी संसद, वाइस PRESIDENT यानी उपराष्ट्रपति, PRESIDENT यानी राष्ट्रपति और लोकसभा स्पीकर यानी लोकसभा के अध्यक्ष। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि राष्ट्रपति जो है वो लोकसभा को भंग कर सकता है। लोकसभा एक अस्थायी सदन होता है और राज्यसभा अस्थायी सदन होता है, इसलिए लोकसभा को भंग, सॉरी राज्यसभा एक अस्थायी सदन है, इसकी वजह से राज्यसभा को भंग नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Who summons the session of parliament, संसद का सत्र कौन बुलाता है? लोकसभा स्पीकर, राष्ट्रपति, PRESIDENT, गवर्नर यानी राज्यपाल, नन ऑफ these यानी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि जो PRESIDENT होता है वो हमारे संसद के सत्र को बुलाता है, यानी सत्र आहूत करता है, संसद की बैठक को बुलाता है, उसको ख़त्म भी कर सकता है, ठीक है, राष्ट्रपति के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Which PRESIDENT use the pocket veto for the first time, किस राष्ट्रपति ने पहली बार पॉकेट वीटो का इस्तेमाल किया था? ऑप्शन देख लेते हैं, Giani Zail Singh, APJ Abdul Kalam, Ramnath Kovind, all of these यानी यानी सभी। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि ज्ञानी जैल सिंह जो थे वो पहले ऐसे राष्ट्रपति थे जो पॉकेट वीटो का इस्तेमाल किए थे और ये डाक संशोधन अधिनियम में किए थे। डाक संशोधन अधिनियम में किए थे 1986 में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Who investigate and decide the matter of election of president. राष्ट्रपति के चुनाव के मामले की जांच और निर्णय कौन करता है? ऑप्शन देख लेते हैं, Supreme Court of India, High Court of India, vice president और पार्लियामेंट। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि भारत का जो सर्वोच्च न्यायालय होता है उसके द्वारा राष्ट्रपति के चुनाव के जितने भी विवाद होते हैं उसकी जांच करता है, उस पर कार्यवाही कौन करता है, तो निर्णय कौन लेता है, तो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Which articles describe the process of impeachments of the president. कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के महाभियोग की प्रक्रिया का वर्णन करता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन देख लेते हैं, आर्टिकल 60, आर्टिकल 61, आर्टिकल 53 और आर्टिकल 74। तो इसका जो राइट आंसर होगा महाभियोग प्रक्रिया यानी कि आर्टिकल 61। आर्टिकल 60 में शपथ प्रक्रिया की बात की गई है। आर्टिकल 53 में बताया गया है कि राष्ट्रपति की कार्यकारी कार्य और शक्तियां के बारे में वर्णन किया गया आर्टिकल 53 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। How is the president elected. राष्ट्रपति का चुनाव कैसे किया जाता है? ऑप्शन ए है डायरेक्ट, बी ऑप्शन है इनडायरेक्ट और सी ऑप्शन है बोथ यानी ए एंड बी और none of these D option है। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा। तो राष्ट्रपति का जो चुनाव होता है वो अप्रत्यक्ष रूप से होता है, डायरेक्ट जनता द्वारा चुन के राष्ट्रपति नहीं आते, बल्कि जनता के जो प्रतिनिधि होते हैं चुने, जनता के चुने गए प्रतिनिधि के द्वारा इनका चुनाव किया जाता है, यानी इनका जो इलेक्शन होता है राष्ट्रपति का वो इनडायरेक्ट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Which article of the constitution describes the election of the president. संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के चुनाव का वर्णन करता है? तो <clears throat> आर्टिकल 54 ऑप्शन ए है, आर्टिकल 62, आर्टिकल 85 और आर्टिकल 110। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आर्टिकल 54। आर्टिकल 54 राष्ट्रपति के चुनाव का वर्णन किया है उसमें आर्टिकल 54 में। आर्टिकल 62 जो है उसमें बताया गया कि राष्ट्रपति का जो रिक्त पद होता है उसको भरने का समय और प्रक्रिया <clears throat> क्या होनी चाहिए, आर्टिकल 62 में मेंशन किया गया है। आर्टिकल 85 में बताया गया है कि संसद का सत्र, सत्रावसान और विघटन के बारे में चर्चा की गई आर्टिकल 85 में। और आर्टिकल 110 में यानी इसमें मनी बिल की चर्चा की गई है, मनी बिल की चर्चा की गई है आर्टिकल 110 में। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था वो ऑप्शन नंबर ए था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Who pay the salary to the president. राष्ट्रपति को वेतन का भुगतान कौन करता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन देख लेते हैं पहले, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया यानी कि भारत की संचित निधि द्वारा, पार्लियामेंट, संसद, सुप्रीम कोर्ट यानी कि सर्वोच्च न्यायालय, नॉन ऑफ these यानी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा, यानी कि जो सैलरी मिलती है राष्ट्रपति को वो भारत की संचित निधि द्वारा उसको दी जाती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो लिखा है इसका आप लोग आंसर कमेंट करके हमें बताएंगे। From which country the post of the president taken in India. Bharat में राष्ट्रपति का पद किस देश से लिया गया है? तो ये जो क्वेश्चन है इसका आप लोग हमें आंसर कमेंट करके बताएं। और आज की क्लास आप लोगों को अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और ऐसे और भी क्वेश्चन आप लोगों को प्रोवाइड कराए जाएंगे। और ये क्वेश्चन शेयर भी कर सकते हैं आप अपने फ्रेंड्स में जो कि गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं, उनको बड़ी हेल्प होगी। और इस क्वेश्चन के जो पीडीएफ है वो मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। धन्यवाद।